Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही सिंपल और अमेजिंग रेसिपी है। तो इसके लिए क्या क्या लगता है और इसे कैसे बनाया जाता है वो भी देख लेते हैं। तो पहले मैंने यहाँ पे एक कप जितना जो है गेहूँ का आटा लिया हुआ है, तो उसे मैं यहाँ पे एक बाउल में डाल लेती हूँ। आप यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं या फिर कम कर सकते हैं, आपके हिसाब से आप बना सकते हैं। बाउल में डालने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड कर देती हूँ, एक छोटी चम्मच जितना। नमक ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छा सा डो बनाना होगा। जैसे आप रोटी के लिए, पूरी के लिए बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें यहाँ पे डो बनाना होगा। तो मैं यहाँ पे अच्छे तरीके से डो बना लिया हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे। और इसे हमें सेट होने के लिए रखना होगा पाँच से छः मिनट के लिए ढककर। तो मैं यहाँ पे इसे ढककर साइड में रख देती हूँ और उसके बाद आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे गैस पर एक पतीला रखा हुआ है, पानी गर्म होने के लिए रखा था। पानी में अच्छा सा उबाल आ रहा है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची लिया हुआ है। देखिए इन हरी मिर्ची को हम इसमें ऐड कर देते हैं। देखिए अच्छे से हरी मिर्ची को इसमें हम ऐड करने के बाद इसे हमें ढककर अच्छा सा बॉईल होने देना होगा। यहाँ पे थोड़ा सा कम फीकी वाली है, ज़्यादा तीखी वाली हरी मिर्ची नहीं है। देखिए यहाँ पे अच्छा सा पक चुका है, देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है हरी मिर्ची का। तो इसे हमें निकालना होगा यहाँ पे। देखिए यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर रखकर आपको इसे पकाना होगा दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से हरी मिर्च को निकाल देती हूँ एक प्लेट में सारा पानी निचोड़ कर। तो यहाँ पे इसे ठंडा होने के लिए रखा था, तो ये अच्छी तरीके से ठंडे हो चुके हैं हरी मिर्च। तो इसके ऊपर का जो रेट है उसे हम डंडा है उसे हम निकाल देते हैं। देखिए इस तरीके से सारे डंडे निकाल देते हैं। आज हम पे हरी मिर्ची की बहुत ही चटपटी और मज़ेदार रेसिपी बनाने जा रहे हैं। आप सुबह के नाश्ते के लिए कुछ बनाना चाहते हो तो आप यह बना सकते हैं, अगर घर पे कुछ ना हो तो। तो मैं यहाँ पे एक मिक्सर जार में डाल लेती हूँ इसे। तो अब इसे हमें अच्छा सा दरदरा सा पीस लेना होगा। तो चलिए इसको हम ग्राइंड कर देते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे इसे अच्छा सा दरदरा सा पीस लिया हुआ है। ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है आपको, बस इतना ही रहना चाहिए, पानी का वगैरह इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो इसे हमें साइड में रख देते हैं और आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे गैस पर एक पैन रखा हुआ है। पैन गर्म हो जाने के बाद तेल डाला हुआ है। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद थोड़ा सा जीरा और राई और उसके बाद थोड़ा सा हम कड़ी पत्ता ऐड कर देते हैं। देखिए थोड़ा सा इसे क्रश करके डालना होगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लहसुन लिया था, तो मैं यहाँ पे पंद्रह से बीस लहसुन की कलियों को दरदरा सा कूट कर लिया हुआ है इसे। आप चाहे तो पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर पेस्ट का उतना टेस्ट नहीं आता जितना आप इसे कूट कर लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा लहसुन ज़्यादा ही डालना होगा आपको, ताकि इसका टेस्ट जो है बहुत ही बढ़िया आता है इसमें। लहसुन को अच्छी तरीके से भूनने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी लिया हुआ है, चुटकी भर जितना हल्दी पाउडर ऐड कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। हल्दी पाउडर को भी गैस फ्लेम को एकदम लो फ्लेम पे रखना है, नहीं तो जो लहसुन वगैरह है वो जल सकता है, तो इस बात का ध्यान रहे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप जितना जो है बेसन लिया हुआ है, बेसन को हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसी में हमें बेसन को भूनना होगा अच्छी तरीके से। देखिए बेसन भूनते समय भी आप गैस फ्लेम को एकदम लो फ्लेम पे रखना है, नहीं तो बेसन जल सकता है, जलेगा तो टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता। तो मीडियम फ्लेम पर रखकर अच्छे से बेसन को भूनने के बाद जो हमने हरी मिर्च को ग्राइंड करके रखा था, चटनी बना के रखा था, तो उसे हम इसमें ऐड कर देते हैं। और इसमें डालने के बाद हरी मिर्च को भी अच्छी तरीके से बेसन में वगैरह मसाले में मिला लेते हैं।
देखिए, गैस फ्लेम को मीडियम फ्लेम पे रखकर ही सारा प्रोसेस करना है और अच्छी तरीके से मसालों को मिला दीजिए यहाँ पे। मिलाने के बाद मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच जितना जो है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, चाहे तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा कलर के लिए यूज़ किया हुआ है और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हम नमक ऐड कर लेते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं और आधे छोटे चम्मच जितना जो है चीनी ऐड कर देते हैं ताकि टेस्ट जो है बढ़िया सा बैलेंस हो सके। और अच्छे से इसे सभी चीज़ों को मिला लेते हैं फिर से। देखिए अब यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर रखकर आपको प्रोसेस करना है। अच्छे से मिला लीजिए सभी चीज़ों को। देखिए कितना बढ़िया तरीके से पैन छूट रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे चिपक नहीं रहा। और यहाँ पे थोड़ा सा हम धनिया पत्ता ऐड कर देते हैं। धनिया पत्ता डालने के बाद इसे फिर से मिला लीजिए। आज यहाँ पे हरी मिर्ची के पराठे बनाने जा रहे हैं, बहुत ही चटपटे और मज़ेदार बनते हैं पराठे। तो अच्छे से मिला लीजिए इसे। सुबह के नाश्ते के लिए आप जल्दी से बना सकते हैं। आलू उबालने की ज़रूरत है ना प्याज या गोभी वगैरह काटने की ज़रूरत है, वैसे भी आप बना सकते हैं। तो चलिए मसाला रेडी हो चुका है, तो इसे हमें साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और उसके बाद जो डो हमने तैयार करके रखा था वो भी अच्छे से सेट हो चुका है। थोड़ा सा इसे हमें मसल देते हैं, सॉफ्ट बना लेते हैं। नॉर्मल डो बनाना है आपको, जैसे रोटी के लिए वगैरह बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। डो भी अच्छा तरीके से रेडी हो चुका है, तो इसके हम छोटे छोटे से लोई बना लेते हैं। देखिए ज़्यादा रोटी जैसे बनाते हैं ना उतना नहीं बनाना है आपको, छोटा सा ले, लोई लेना है, पूरी जितना भी नहीं, पूरी से थोड़ा सा मीडियम साइज़ का लोई लेकर अच्छा सा मिला लीजिए। अगर आप थोड़ा सा बड़े पराठे बनाना चाहते हैं तो आप बड़ा ले सकते हैं। हमारा लोई अच्छे से बन के रेडी हो चुका है और उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेते हैं दोनों ओर से और इसे थोड़ा सा हम बेलन से बड़ा कर देते हैं। आपको जैसा स्टफिंग आता है वैसा आप बना सकते हैं, इसे स्टफिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ाकर इसमें हम स्टफिंग कर देते हैं। देखिए बस इतना ही पूरी जैसा मैंने यहाँ पे बेल लिया हुआ है। और उसके बाद जो हमने मिर्ची का मसाला बना कर रखा था स्टफिंग के लिए, तो उसे ले लेती हूँ और इसमें हम डाल लेते हैं। ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हरी मिर्च जो है तीखी होती है, तो इसीलिए अगर तीखा आपका बैलेंस हो चुका होता है, क्योंकि ये जब पकाते समय भी थोड़ा सा तीखा कम हो जाता है और उसके बाद जो बेसन डालने के बाद फिर से और से कम हो जाता है, तो इसीलिए ज़्यादा तीखा नहीं होता। थोड़ा सा आप देख कर डालेगा, बच्चों के लिए बना रहे हो तो थोड़ा सा ही डालेगा। और इसका ऊपर का जो एक्स्ट्रा आटा है उसे हम निकाल देते हैं और अच्छा सा लोई लेते हैं। थोड़ा सा बीच में से प्रेस करना होगा ताकि जो मसाला है चारों ओर से फैल सके। देखिए इस तरह से उंगलियों से वगैरह हाथ से बिल्कुल इसी तरीके से। तो चलिए अब इसे फिर से हम थोड़ा सा सूखा आटा में लगा लेते हैं। सूखा आटा लगाने के बाद इसे हमें बेलना होगा, तो मैं यहाँ पे बेलन से अच्छी तरीके से बेल लेती हूँ। हल्के हाथ से बेलना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं डालना है आपको, तो इस बात का ध्यान रहे। जितने हल्के हाथ से बेलेंगे उतना ही आपका जो पराठा है बढ़िया तरीके से बनेगा और फटेगा भी नहीं है। तो मैंने यहाँ पे इसे अच्छे तरीके से बेल लिया हुआ है, ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है ना ज़्यादा पतला भी नहीं रखा है, इस तरीके से बना लिया हुआ है। तो इसे हमें साइड में रख देते हैं और सारे पराठे बिल्कुल इसी तरीके से बना लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे दो तरह की स्टफिंग बता रही हूँ आपको। एक तो पहले मैंने यहाँ पे बेलन से बेल कर बाद में स्टफिंग किया था और उसके बाद यहाँ पे एक लोई लेके इसे उंगलियों से इसे बड़ा कर दिया हुआ है।
और इसके अंदर हम स्टफिंग कर देते हैं अच्छे सा मसालों को और अच्छे से इसे यहाँ पे ऐसे देखिए प्रेस करते हुए ऊपर से ऐसे धीरे धीरे से उंगलियों से बीच में देखिए इस तरह से हमें स्टफिंग करना होगा। बढ़िया तरीके से स्टफिंग हो चुका है, थोड़ा सा राउंड शेप कर दीजिए और उंगलियों से इसे प्रेस कर दीजिए चारों ओर से अच्छे से बढ़िया तरीके से आपका जो मिश्रण है वो अच्छी तरीके से फैल जाएगा स्टफिंग अंदर से। फिर से थोड़ा सा सूखा आटा ले लीजिए और इसे अच्छे से सूखा आटा लगाने के बाद हल्के हाथ से बेलन से फिर से बेलना होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। देखिए आप सुबह के ब्रेकफास्ट के लिए या फिर बच्चों के लंच के लिए भी आप बना के दे सकते हैं। टिफिन में कुछ रोज़ नया खाने का मन करता है उनको भी, तो आप ऐसा नया मज़ेदार रेसिपी रोज़ रोज़ बना के उनके टिफिन में दे सकते हैं। और उसके बाद इस चलिए अभी हम पराठे सेक लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे पैन गर्म होने के रखा था, पैन में थोड़ा सा तेल लगाया हुआ है और उसके बाद जो पराठा हमने लिया था बनाकर तो उसमें हम डाल देते हैं इसके ऊपर। देखिए थोड़ा सा नीचे की ओर सेक जाने के बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं। देखिए धीरे से आप चाहे तो घी का या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, घर में जो अवेलेबल है उसी से आप बना सकते हैं। तो चलिए अभी इसे हम पलट लेते हैं और इस तरफ भी थोड़ा सा हम तेल लगा लेते हैं, ऊपर का हिस्सा भी। गैस फ्लेम को मीडियम फ्लेम पे ही रख रहे आपको सेकना होगा, अगर हाई फ्लेम पे रखेंगे तो जल जाता है, तो इस बात का ध्यान रहे। देखिए कितनी बढ़िया लग रहा है ना, कितने अच्छे तरीके से फूल भी रहा है। देखिए ऐसे प्रेस करते हुए चारों ओर से अच्छे से इसे आप राउंड राउंड कर सकते हैं और बढ़िया तरीके के हमारा जो पराठा है फूल भी रहा है। तो चलिए अब इसे हम पलट कर भी देख लेते हैं कैसा बना है। उस तरफ भी देखिए कितने बढ़िया तरीके से फूला हुआ है ना। धीरे से अच्छे से पलट लीजिए और इस तरफ भी हम सेक लेते देखिए ऐसे प्रेस करते हुए ताकि किनारों को अच्छे तरीके से सेक सकें। थोड़ा सा किनारे जो है मोटे होते होते, तो इसीलिए ऐसे प्रेस करते हुए आपको सेकना होगा। फिर से इसे पलट लेते हैं, थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक, गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। देखिए इस तरह से अगर आपको थोड़ा सा क्रिस्पी चाहिए तो थोड़ी देर और भी आप सेक सकते हैं। तो हमारा पराठा जो है बन के रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं और जो दूसरा पराठा है फिर से वैसे ही बना लेते हैं। थोड़ा सा तेल लगा लीजिए पैन के ऊपर और पराठे को इसके ऊपर डाल दीजिए। डालने के बाद फिर से इसके ऊपर हम तेल लगा लेते हैं अच्छे से। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, कितना सिंपल तरीके से और जल्दी से हमारा जो मिर्ची के पराठे है, हरी मिर्च के तीखी चटपटी पराठे जो है बन के रेडी हो चुका है। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। देखिए मैं यहाँ पे इसे भी अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लिया हुआ है। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से फूल रही है, कहीं भी फटा नहीं है। देख चलिए अब इसे गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे दही के साथ गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे। आप चाहे तो हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ या टमाटर चटनी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं, नहीं तो आप वैसे भी खा सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी ये बहुत ही तीखी और चटपटी पराठे बने हुए हैं। देखिए कितना सॉफ्ट और नरम बने हुए हैं। मैं यहाँ पे क्रिस्पी नहीं बनाया हुआ है, सॉफ्ट और नरम बनाया हुआ है।
देख सकते हैं आप कितने सॉफ्ट बने हुए हैं, देखने में तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। देखिए यहाँ पे अंदर भी आप स्टफिंग देख सकते हैं कितनी बढ़िया तरीके से चारों ओर से फैला हुआ है स्टफिंग। देखिए मैं यहाँ पे निकाल कर दिखाती हूँ, देखिए कितने बढ़िया तरीके से फैला हुआ है ना सारी ओर, चारों ओर से। तो इसे अब हम टेस्ट करके भी देख लेते हैं कैसे बनाए हैं पराठा। दिखने में तो बहुत ही सुंदर और बढ़िया दिख रहे हैं। आपको वही रोज़ रोज़ का खाना खा के या ब्रेकफास्ट खा के उपमा वगैरह खा के बोर हो रहे तो आप यह रेसिपी बना सकते हैं। बनाकर बताना कैसा बना हुआ कमेंट करके। अगर कोई रेसिपी चाहे तो वो भी हमें कमेंट करके बताना, हम बनाने की कोशिश करेंगे। चलिए अब इसे हम टेस्ट कर लेते हैं। हमारे यहाँ तो बहुत ही ज़िद कर रहे हैं सभी खाने के लिए, तो जल्दी से वीडियो ख़त्म करके उनको सर्व कर देती हूँ। देखिए कितना बढ़िया लग रहे हैं। तो चलिए अब हम टेस्ट कर लेते हैं। दही के साथ बहुत ही बढ़िया सा कॉम्बिनेशन है। अगर हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही सिंपल से और चटपटी रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।